आज हम कबीर इस पाठ के बारे में जानकारी लेंगे। इस पाठ के लेखक है हजारी प्रसाद द्विवेदी। इनका जन्म 19 अगस्त 1907 को हुआ। इनकी मृत्यु 19 मई उन्नीस को हुई। हजारी प्रसाद द्विवेदी हिंदी साहित्यकारों में से एक उच्च कोटि के निबंधकार, उपन्यासकार, आलोचक, चिंतक एवं शोधकर्ता भी रहे हैं। इनकी प्रमुख कृतियाँ हैं अशोक के फूल, जो कि एक निबंध है, बाणभट्ट की आत्मकथा एक प्रसिद्ध उपन्यास, आलोचना और साहित्य इतिहास जैसी अनेक किताबें इनकी प्रमुख है। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने कबीर के स्वभाव, उनकी वाणी, उनके व्यक्तित्व, उनके उपदेश, उनकी साधना इत्यादि विभिन्न गुणों को बड़े ही अच्छे तरीके से स्पष्ट किया है। डॉक्टर हजारी प्रसाद द्विवेदी के मतानुसार हिंदी साहित्य के हजार वर्षों के इतिहास में कबीर जैसा व्यक्तित्व लेकर कोई लेखक निर्माण नहीं हुआ है। इनके जैसा महिमामयी व्यक्तित्व केवल एक ही प्रतिद्वंद्वी या प्रतिस्पर्धी जानता है और वो है तुलसीदास। तुलसीदास और कबीर दोनों भक्त थे, लेकिन दोनों के व्यक्तित्व में बड़ा अंतर दिखाई देता था। दोनों के स्वभाव, संस्कार और ईश्वर की तरफ देखने का दृष्टिकोण दोनों का अलग था। कबीर निराकारवादी थे। उनका कहना था कि ईश्वर सर्वत्र है, संसार की हर एक चीज में ईश्वर बसता हुआ दिखाई देता है। कबीर के अनुसार ईश्वर निराकार है और उसका कोई रूप नहीं है। वहीं दूसरी ओर तुलसीदास सगुन के उपासक थे। वे मूर्ति पूजा या ईश्वर के साकार रूप पर विश्वास रखने वाले थे। कबीर में एक अदम्य साहस और कभी न टूटने वाला आत्मविश्वास दिखाई देता था। उनकी विशेषताओं में मस्ती, फकड़ाना स्वभाव, तेज और वाणी ये उनके प्रमुख गुण दिखाई देते हैं। कबीर का स्वभाव फकड़ाना स्वभाव था, यानी उस समय समाज में चली आ रही सड़ी गली प्रथा, परंपराओं, पाखंडों का उन्होंने खुलकर विरोध किया। जाति, वर्ण, आपसी भेदभाव और धार्मिक कट्टरता पर अपनी वाणी द्वारा उन्होंने कड़ा प्रहार किया। इन सब बातों को समाज के सामने रखते हुए उन्होंने किसी की भी परवाह नहीं की, इसीलिए उनके स्वभाव को फकड़ाना स्वभाव कहा जाता है। और साथ में झाड़ फटकार कर चल देने वाला गुण, यानी जो सही नहीं लगा तो वहीं पर उसे वे फटकार देते थे। इसीलिए उनके इन्हीं गुणों के कारण कबीर को हिंदी साहित्य का अद्वितीय व्यक्ति बना दिया था।
अद्वितीय यानी उनके जैसा और कोई दूसरा व्यक्ति नहीं था। लेखक के अनुसार कबीर का भाषा पर जबरदस्त अधिकार था। जिस बात को जिस रूप में प्रकट करना चाहा, उसे उसी रूप में भाषा से वे कहलवाते थे। बन गया तो सीधे साधे, नहीं तो डांट फटकार कर। कबीर के सामने भाषा कुछ लाचार सी नजर आती थी, इसलिए सभी उनको वाणी के बादशाह कहते थे। उनकी वाणी का कोई अनुकरण नहीं कर सकता था और अनुकरण करने वालों के सभी प्रयत्न विफल या व्यर्थ होते हुए दिखाई दिए। कबीरदास की वाणी एक लता की तरह थी जो योग के क्षेत्र में बीज पड़ने से वह अंकुरित होती है। उन दिनों में सूर्य चंद्र के योग पर विश्वास रखने वाले, जिन्हें हम हठयोगी कहते हैं, उनमें और दक्षिण के भक्तों में मौलिक अंतर दिखाई देता था। एक टूट जाता था पर झुकना उसे कतई पसंद नहीं था, तो दूसरा झुक तो जाता था लेकिन टूटता नहीं था। एक के लिए समाज की ऊंच नीच की भावना एक मजाक था, तो दूसरे के लिए मर्यादा और स्फूर्ति का। जो लोग ईश्वर प्राप्ति के लिए इधर उधर भटकते थे, उनको देखकर कबीर दुखी नहीं होते थे, बल्कि अपनी वाणी द्वारा उन्हें वे डांट फटकारते थे। जीवन संसार के मार्ग पर भटकने वाले लोगों को समझाते हुए कबीर जी कहते हैं कि हे मनुष्य, जीवन माया का भरमाने वाला मार्ग तू छोड़ दे, जिसकी वजह से तू जीवन का मूल उद्देश्य जो मोक्ष प्राप्ति है उससे तू भटक रहा है। जो मोह माया में फंसकर भटक जाता है, ऐसे व्यक्ति पर दया दिखाना उचित नहीं है। जो व्यक्ति अपने उद्देश्य को जानता है और उसे प्राप्त करने के लिए आगे बढ़ता है, उसे कभी आराम नहीं मिलता। और इसीलिए कबीर कहते हैं, ज्ञान का गेंद कर, सुरत का दंड कर, खेल चौगान मैदान माही, जगत का भरमना छोड़ दे बालके, आय जा भेष भगवंत पाही। तो यहाँ पर सुरत का अर्थ है मनन करना या आत्मचिंतन करना, और दूसरा है भरमना यानी भटकना। तो कबीर इन पंक्तियों से कहते हैं कि हे मनुष्य, अगर तू ईश्वर प्राप्ति के लिए इधर उधर भटकता है तो ये भटकना तू छोड़ दे। अगर सच में तू ईश्वर को प्राप्त करना चाहता है तो ये जीवन रूपी खेल के मैदान में तुझे ज्ञान की गेंद और मनन, आत्मचिंतन का डंडा बनाकर बुरे विकारों पर जीत हासिल करनी होगी, जिससे तुम ईश्वर को नजदीक पाओगे।
कबीर के मस्ती, फकड़ाना स्वभाव और सब कुछ ही झाड़ फटकार कर चल देने वाली वाणी के अलावा जब कबीर संन्यासी और योगियों को संबोधन करते हैं तो उनकी अखड़ता और प्रभावशाली दिखाई देती है। उन्होंने साधु सन्यासियों को श्रेष्ठ माना है, लेकिन जब ये साधु अपने आप को प्रकृति से भी ऊँचा या श्रेष्ठ मानते हैं तो ऐसे ढोंगी साधुओं को फटकारते हुए कबीर कहते हैं, अवधू अच्छर हूँ सो न्यारा, जो तुम पवना गगन चढ़ाओ, गुफा में बासा, गगना पवना दोनों बिनसे, कह गया जोग तुम्हारा, गगना मध्य ज्योति झलके, पानी मध्य तारा, घटिगे नीर विनसिने तारा, निकरी गयो के ही द्वारा। तो यहाँ पर अवधू का अर्थ है संन्यासी, अच्छर यानी आत्मा या जिसे हम ब्रह्म भी कह सकते हैं, बासा यानी निवास करना, बिनसे यानी नष्ट होना, जोग का अर्थ है योग करना और घटिगे यानी कम होना। तो कबीर यहाँ पर अवधू यानी सन्यासियों को फटकारते हुए कहते हैं कि तुम किसी गुफा में बैठकर हवा और आसमान यानी आकाश को वश में रखने की बात करते हो, परंतु यही हवा और आकाश जब अपना गुस्सा दिखाते हैं या तूफान आ जाता है तो उस पर तुम्हारा ये साधुत्व और योगित्व कहाँ जाता है। यानी ईश्वर ही सर्वश्रेष्ठ है जो इन सारी चीज़ों में बसता हुआ दिखाई देता है। तुम यह बात जान लो कि आसमान में चमकने वाली बिजली और पानी में उठने वाली तरंगें क्षणिक होती है, कुछ ही समय के लिए होती है। तो वैसा ही हमारा जीवन भी है। जिस तरह आसमान से पानी का गिरना, तारों का टूटना क्षणिक है, वैसा ही यह जीवन रूपी तारा किस द्वार से टूटकर गिर जाएगा इसका कोई भरोसा नहीं है। इसलिए ईश्वर की ताकत को पहचान कर सत्य की राह पकड़ना जरूरी है। कबीर स्वभाव से फक्कड़ थे, यानी जो बात उन्हें गलत लगे उन्हें वे वहीं पर डांट फटकारते थे। कुछ लोग अच्छा हो या बुरा, खरा हो या खोटा, सब कुछ जानते हुए भी जिंदगी भर उसका साथ देते हैं। ऐसे लोग और ऐसी विचारधारा को वे मानते नहीं थे। वे सत्य की राह पर चलने वाले और मोह माया से दूर थे। लोगों को उपदेश करने से पहले वे खुद उसका आचरण व्यवहार में लाते थे। आत्मा परमात्मा की बात करते हुए कबीर जी कहते हैं कि हम घर जारा अपना लिया मुराडा हाथ, अब घर जारो तासु का जो चले हमारे साथ। तो यहाँ पर मुराडा का अर्थ होगा जलती हुई लकड़ी या जिसे हम मशाल भी कहते हैं, और जारा यानी जलाया, और तासु का अर्थ है उसका। तो इन पंक्तियों के माध्यम से कबीर आत्मा परमात्मा की बात करते हुए कहते हैं कि मैंने अपने बुरे विकार यानी मेरे मन में जो भी बुरे विचार हैं, यानी मोह ममता रूपी जो घर है, उन्हें जलाकर शरीर शुद्धि के साथ मैंने आत्मशुद्धि भी की है और ज्ञान, भक्ति, वैराग्य का मार्ग मैंने अपनाया है। जो लोग मेरे द्वारा चुनी हुई राह पर चलना चाहते हैं, उनके भी घर अर्थात उनके अंदर के सारे बुरे विचार जो हैं उनको मैं जलाऊंगा। ऐसा करने पर ही मोक्ष प्राप्ति के सारे मार्ग उनके लिए खुल जाएंगे। कबीर सिर से पैर तक मस्त मौला थे। वे पुराने कृत्यों का हिसाब नहीं रखते थे, वर्तमान कर्मों को सर्वस्व नहीं समझते थे और भविष्य में सब कुछ झाड़ फटकार कर निकल जाते थे। इसीलिए उन्हें मस्त मौला भी कहा जाता था। कबीर के अनुसार जो पुरानी बातों को लेकर बैठता है वह कभी भविष्य का क्रांतदर्शी नहीं बन सकता। उनको दुनियादारी से कोई लेना देना नहीं था। उनका स्वभाव तो मतवाला और फक्कड़ था। वे अपने आप में रमने वाले थे। इसीलिए वे कहते हैं, हमन है इश्क मस्ताना, हमन को होशियारी क्या, रहे आज़ाद या जग से, हमन दुनिया से यारी क्या। जो बिछुड़े हैं प्यारे से, भटकते दर बदर फिरते, हमारा यार है हम में, हमन को इंतजारी क्या। तो बिछुड़े का अर्थ है बिछड़ना या अलग होना, और यार यानी दोस्त, और यहाँ पर यार ईश्वर के रूप में लिया गया है। तो कबीर कहते हैं, हम तो अपने आप से प्रेम करते हैं, लोगों की होशियारी से और लोग क्या कहेंगे इससे हमें कुछ फर्क नहीं पड़ता। यह दुनिया रहे या न रहे, हमें इस दुनिया से कोई वास्ता नहीं रखते। हम तो ऐसी मतवाली दुनिया से आज़ाद हैं। जिस प्रकार अपना कोई बिछड़ने पर उसे पाने के लिए दर बदर भटकता है, तो वैसे ही हमारा ईश्वर तो हमारे अंदर ही बसता है, तो हमें उसके लिए कहीं इधर उधर ढूंढने की या भटकने की ज़रूरत नहीं और ना ही इंतज़ार की आवश्यकता है। ऐसे फक्कड़ स्वभाव के कबीर किसी की बातों में आने वाले नहीं थे। वे सिर्फ सत्य के खोजी थे। योग प्रक्रिया का उन्होंने डटकर अनुभव किया, पर उन्हें वह जची नहीं।
लोगों के बातों की उन्होंने बिल्कुल भी परवाह नहीं की। लोग क्या कहेंगे, ये उन्होंने कभी सोचा ही नहीं। बिना झिझक और बिना संकोच के उन्होंने कल्पना में जीने वाले शारीरिक और मानसिक स्वास्थ्य को ही अंतिम सत्य मानने वालों को वास्तविकता का ज्ञान कराने की कोशिश की। और इसीलिए कबीर कहते हैं, आसमान का आसरा छोड़ प्यारे, उलटी देख घट अपन जी, तुम आप में आप तहकीक करो, तुम छोड़ो मन की कल्पना जी। तहकीक यानी जांच पड़ताल करना। तो कबीर कहते हैं, हे मनुष्य, तू आसमान यानी कल्पना में जीना या कल्पना का सहारा लेना छोड़ दे। तुम अपने आप को पहचानो। जब तुम अपने आप को पहचानोगे, जांच पड़ताल करोगे तो ही सब कुछ पाओगे। बाह्य ज्ञान से कई गुना महत्वपूर्ण आत्मज्ञान है, इसलिए कल्पना में जीना तू छोड़ दे। उनकी मस्ती और समाज की परवाह किए बिना उनको जो सही लगे उसी को मानना उनके अखंड आत्मविश्वास का परिणाम था। वे एक वीर साधक और साधना करने के लिए उन्होंने युद्ध के मैदान सी थी। इसमें वही टिक सकता है जिसमें अदम्य आत्मविश्वास हो और यही अखंड आत्मविश्वास कबीर में दिखाई देता है। और इसीलिए कबीर कहते हैं, साई सेत न पाइए, बातों मिले न कोय, कबीर सौदा राम सो, सिर बिन कदे न होए। यानी सैत का अर्थ है मुफ्त, सिर बिना यानी झुके बिना, कदे यानी कभी। तो कबीर कहते हैं, ईश्वर तथा प्रेम यानी मोक्ष सहज प्राप्त नहीं होता और ना ही बड़ी बड़ी बातें करने से प्राप्त होता है। अगर ईश्वर को प्राप्त करना है तो उसे पाने के लिए मैंने अपना सिर यानी जो अहंकार है उसका मैंने त्याग किया है या त्याग करने का सौदा किया है, क्योंकि बिना सिर झुकाए कभी भी ईश्वर प्राप्त नहीं होता। आगे वे ये भी कहते हैं कि प्रेम न खेतो नीपजे, प्रेम न हाट बिकाए, राजा परजा जिस रुचे, सिर दे सो ले जाए, सुरे शीस उतारिया, छाड़ी तन की आस, आगे थे हरि मुलकिया, आवत देखा दास। हाट का अर्थ होता है बाजार, कुंजी यानी चाबी, निपजे यानी पैदा होना, सिरदे यानी आत्मसमर्पण करना, छाड़ी यानी छोड़कर, और दास का अर्थ है भक्त। तो कबीर कहते हैं, यानी कबीर, प्रेम के मत वाले कबीर का कहना है कि प्रेम किसी खेत में उपजता नहीं है कि जिसकी हम खेती कर सके, या ये किसी बाजार में भी नहीं मिलता जिसे ये बिकाऊ चीज़ है, जिसे कोई खरीदा जा सके या बेचा जा सके। अगर इसे प्राप्त करना है तो हमें अपने अहंकार का त्याग कर विनयशील बनना होगा और वही प्रेम पा सकता है। फिर वह राजा हो या प्रजा, प्रेम दोनों के लिए एक समान है। जो विनम्र बनता है उसे ईश्वर प्राप्ति के लिए इधर उधर भटकने की आवश्यकता नहीं है। अपने आप ही उसे ईश्वर की प्राप्ति होती है। और हर परिस्थिति में कबीर बड़े ही आत्मविश्वास से जीते थे। उनके लिए यही विश्वास एक प्रेम की कुंजी है। युगावतारी शक्ति और विश्वास लेकर ही पैदा होने के कारण कबीर जी युग प्रवर्तन कर सके। उनके कार्य से उनके व्यक्तित्व के बारे में यही कहा जा सकता है कि वे सिर से पैर तक मस्त मौला थे, बेपरवाह, दृढ़, उग्र, कुसुमादपि कोमल और वज्रदपि कोठर कठोर थे। तो आज हमने कबीर इस पाठ के बारे में जानकारी ली है। धन्यवाद।